क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए बच्चों, कंस्ट्रक्ट ऑफ पैरेललोग्राम पी क्यू आर है, जिसमें आपको दो साइड दी गई हैं और आपको एंगल दिया गया है क्यू सेवेंटी फाइव डिग्री। डरने की जरूरत नहीं है, पैरेललोग्राम में आमने सामने वाली साइड बराबर होती हैं। करके बताता हूँ आपको क्या करना है इसमें। देखिए सबसे पहले आपको एंगल क्यू दिया गया है, मान लो ये पी हो जाएगा, ये क्यू हो जाएगा। 75 बनाना है, 75 15 के टेबल में आता है तो 75 आपका कंपास से इजीली बन जाएगा, ठीक है। तो बस अंदाजे से थोड़ा ये 90 से थोड़ा अंदर ले जाते हैं, अंदाजे से ऐसे ले गए अंदाजे से, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं पी, ठीक है। पी क्यू यहाँ पे बनेगा आपका आर, यहाँ पे बनेगा आपका एस, ठीक है। और ये लीजिए, इसको ऐसे बना दीजिए जैसे भी आपका मन कर रहा है, P Q R S. P Q कितना है बच्चों आपका, ये है आपका 4 सेंटीमीटर, और आपका क्यू आर कितना है, क्यू आर है आपका 5 सेंटीमीटर, 5.7 सेंटीमीटर। क्योंकि पैरेललोग्राम में आमने सामने वाली साइड्स बराबर होती हैं, तो अगर ये आर क्यू 5.7 है तो ये भी 5.7 होगा। ये तो बहुत ईजी हो गया ना आपका। अगर ये 4 है तो ये भी 4 होगा ऊपर वाला, ठीक है। ये बन गया आपका। यहाँ पे लिखेंगे हम steps of construction, steps of construction, ठीक है। यहाँ पे हम लिखेंगे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। यहाँ पे भाई, यहाँ पे आप एक लाइन लिख लेंगे, क्या लिख लेंगे आप लिखोगे since P Q R S is a parallelogram hence, uh, its opposite sides are equal. बस ये आप लिख लोगे, ठीक है। इसलिए आपके पास क्या हो गया, आपके पास जो है अपोजिट साइड्स इक्वल है, तो ये 5 इतना है तो ये भी इतना हो जाएगा आपका, ठीक है ना। चलिए अब क्या करेंगे, आप देखिए, आ, अगर आपको सिर्फ नाम से पता लगानी है अपोजिट साइड्स तो कैसे पता लगाओगे, देखो ऐसे, ये पी क्यू आर एस है तो पी क्यू जो है, पी क्यू इसके सामने आता है आर एस, मतलब नाम से भी आप पता लगा सकते हो। तो पी क्यू जितना पी क्यू है उतना आपका क्या होगा, आर एस होगा। देख लीजिए पी क्यू 4 है तो आर एस भी 4 है, और जितना आपका क्यू आर है उतना आपका पी एस होगा। एक ऐसे बनता है, ठीक है। देखिए एक जोड़ा ऐसे बनता है और एक जोड़ा ऐसे बनता है, देखो ऐसे पी क्यू आर एस बराबर और एक ऐसे, ये फर्स्ट का और लास्ट का और ये बीच के दो, ये बराबर, ठीक है। देख लीजिए पी एस बराबर है क्यू आर के, पी एस बराबर है क्यू आर के, ठीक है। ये आपका ऐसे बन जाता है। अपोजिट साइड से इसकी क्या होती है, इक्वल होती है। आप चाहो तो यहाँ पे लिख सकते हो हैंस पी क्यू बराबर है एस आर बराबर है 4 सेंटीमीटर, ठीक है, एंड, अ, एस पी बराबर है आर क्यू बराबर है 5.7 सेंटीमीटर। आप चाहो तो रफ में ये, आप चाहो तो अपनी, अपनी उसमें, अपने नोटबुक में ये बना के दिखा सकते हो, या फिर जो भी जब आप एग्जाम करोगे ना, एग्जाम दोगे तो वहाँ पे आप ये बना के दिखा सकते हो, just to, uh, you know make your teacher understand, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखेंगे हम पहला, सबसे पहले हम क्या करते हैं बच्चों, सबसे पहले तो हम लाइन ड्रॉ करते हैं पी क्यू की 4 सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए इसको रब करते हैं, अब करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक लाइन ड्रॉ करी, मैं नीचे वर्क करता हूँ लाइन ड्रॉ, ये लाइन ड्रॉ कर दी, पी क्यू कितनी है बच्चों, 4 सेंटीमीटर है, 4 सेंटीमीटर। ड्रॉ।
a line segment कितनी हो गई, line segment P Q equals to 4 centimetre. Two में, टू में क्या है, टू में हम लिखेंगे, हमें बनाना है 75। कहाँ बनाना था हमें, यहाँ पे बनाना है 75। तो 75 बहुत ईजी होता है। पहले आपको क्या करना है, पहले आपको कंपास में कोई भी रेडियस लेके आपको एक ऐसे आर्क लगानी है, फिर आपको यहाँ पे रख के एक 60 की आर्क लगानी है, फिर यहाँ पे रख के आपको 120 की लगानी है, फिर आपको 90 बना लेना है। 90, 90 बन गया ये आपका। अब आपको करना क्या है, देखो ये 60 है आपका, 60 ना, 90 और 60 के बीच में कितना डिफरेंस है, 30 का। तो न-, 30 है ना, तो हमें जब भी, आ, मतलब डिफरेंस है, ज-, अगर आप क्या करोगे, यहाँ पे आर्क रखोगे, यहाँ पे, यहाँ पे कंपास की सुई रखोगे, एक आर्क लगाओगे ऐसे, यहाँ रखोगे एक आर्क लगाओगे ऐसे, कट जाएगा। तो ये जो कटा ना, तो ये बनेगा 75। देखो 30 का डिफरेंस था, जब हम ऐसे बनाते हैं तो ये एक तरीके से, एक तरीके से एंगल बाइसेक्टर समझ लो इसको, इसको बोलते हैं एंगल बाइसेक्टर। तो 30 का था, ठीक है, तो ये हमारा एंगल बाइसेक्टर हो गया 15 हो गया बेसिकली 15, ठीक है। तो ये कितना हो गया, 60 और 15 75। तो यहाँ से एक लाइन आएगी ऐसे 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 एक लाइन आएगी, ठीक है ना। और यहाँ पे आप नाम दे दोगे एक्स बोल दो, एक्स एक्स। तो इसको लिख लेंगे हम यहाँ पे at Q construct angle X Q P, कितना है आपका 75 डिग्री, ये 75 डिग्री है, ठीक है। अब क्या करोगे, यहाँ पे देखो आर बनेगा, यहाँ पे आर बनेगा, या मान लो यहाँ पे आपने रखा कंपास, रेडियस ली 5.7, कट लगा दी, मान लो ये रहा कट आपका, ठीक है, ये आपका कट हो गया आर का। तो लिख देंगे आर, थोड़ा ठीक से बना देता हूँ, ये हो गया आपका आर का कट। तो यहाँ पे हम लिख देंगे तीसरे पॉइंट में क्या लिखेंगे, आ, टेक रेडियस कितनी बच्चों, 5.7 centimetre and draw an arc to cut X Q at R, ठीक है, ये हो गया आपका। अब आप क्या करोगे, अब देखिए यहाँ पे भी आपको दी गई है 5.7, पी पे रखेंगे, ठीक है, और एक आर्क लगाएंगे। आप चाहो तो आर पे भी रखिए, यहाँ पे एक आर्क लगा सकते हो, कैसे भी कर लो। पी पे रखेंगे, 5.7 लेंगे और यहाँ पे एक आर्क लगाएंगे, ठीक है। तो इसको क्या लिखेंगे, सेम ये वाली लाइन, टेक सेम रेडियस लेनी है हमें, take radius 5.7 centimetre and draw an arc from, कहाँ से लगानी है, पी से, फ्रॉम पी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिया और हमने एक आर्क लगा दी, मतलब हमने ऐसे लिया और एक आर्क लगा दी। तो मान लीजिए ये आर्क मैंने यहाँ लगाई है ना, तो इसके यहीं पे थोड़ा अंदाजे से ये दी, ये मैंने, ये मैंने आर्क लगा दी ऐसे, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे रख के एक आर्क लगाएंगे, तो वो 4 सेंटीमीटर की, 4 सेंटीमीटर लेंगे। तो जब हम 4 सेंटीमीटर लेंगे तो मान लीजिए एक आर्क लगाएंगे, इसको बड़ा कर लेते हैं ऐसे, मान लीजिए ये आर्क हमारी ऐसे आ रही है ऐसे, ठीक है। अब देखिए फिफ्थ पॉइंट, टेक रेडियस कितनी लेनी है? Four centimetre and draw an arc to cut previous arc. जो प्रीवियस आर्क है उसको कट करेंगे, ठीक है। इस आर्क, प्रीवियस आर्क को कट करना है। Take radius four centimetre and draw an arc to cut previous arc at, at किस पे, यहाँ पे पॉइंट क्या आएगा बच्चों? P Q R at S, ठीक है, एट एस। तो यहाँ पे रखोगे, एक आर्क लगाओगे, ऐसे आर्क लगा दी, मान लो ये पॉइंट आ गया, ठीक है, ये पॉइंट आ गया। अब इसको क्या करोगे, अब इसको आप ऐसे ज्वाइन कर दोगे, अगले पॉइंट में लिखेंगे सिक्स में, सिक्स, ये इसको हटाते हैं यहाँ से यार, क्या है ये ड्रामा, इसको ऐसे, ऐसे हटाते हैं यहाँ से, एट एस, ठीक है, एस यहाँ पे लिख देते हैं, सिक्स पॉइंट यहाँ पे लिखेंगे, ज्वाइन किसको, P S and R S, R S, ये पॉइंट एस है आपका, ये ज्वाइन किया और आपने ये ज्वाइन किया, ठीक है, तो ये आपका हो गया। ये कितना था बच्चों, ये जितना ये उतना ये है, ये कितना है आपका 5.7 है, 5.7 सेंटीमीटर, ये भी इतना ही है, है ना, और ये कितना है आपका 4, तो ये भी 4 है, ये भी कितना है, जितना ये उतना ये है, 5.7 सेंटीमीटर, ठीक है ना, ऐसे आपका बन जाएगा। Hence P Q R S is the required, क्या ये आपका पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम शॉर्ट फॉर्म है पैरेललोग्राम की, ठीक है ना। चलिए खत्म।